मुंबई ट्रैफिक पुलिस के हेल्पलाइन नंबर पर एक मैसेज आता है। मैसेज के जरिए मुंबई को बम से उड़ाने की धमकी दी जाती है। मैसेज में कहा गया कि पूरे मुंबई में छह स्थानों पर बम रखे गए हैं। मैसेज मिलने के बाद Mumbai traffic police control room ने आनन फानन में इसकी सूचना मुंबई पुलिस, क्राइम ब्रांच और एटीएस को दी। इस मामले में अज्ञात शख्स के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है और उसकी तलाश भी जारी है। कुछ संदिग्ध जगहों की तलाशी भी ली गई है, लेकिन फिलहाल कुछ मिला नहीं है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, पहले भी कई बार मुंबई को बम से उड़ाने की धमकी मिल चुकी है। 26 दिसंबर 2023 को मुंबई में आरबीआई ऑफिस को धमकी भरा ईमेल आया। मेल करने वाले शख्स ने खुद को खिलाफत इंडिया ग्रुप का मेंबर बताया। ईमेल में लिखा, हमने मुंबई के आरबीआई ऑफिस, एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक सहित 11 जगहों पर बम रखे हैं, जो दोपहर डेढ़ बजे फटेंगे। शख्स ने आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास और कैबिनेट मंत्री निर्मला सीतारमण के इस्तीफे की मांग की। धमकी भरा ये ईमेल एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक को भी दिया गया था। धमकी के बाद मुंबई क्राइम ब्रांच ने तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया था। आरबीआई कार्यालय को बम से उड़ाने की धमकी से पहले मुंबई पुलिस को ईमेल के जरिए एयरपोर्ट को बम से उड़ाने की धमकी मिली थी। ईमेल भेजने वाले ने मुंबई एयरपोर्ट पर विस्फोट को रोकने के लिए 48 घंटों के भीतर बिटकॉइन में एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की मांग की थी। धमकी भरे मेल में लिखा गया विषय विस्फोट। मेल के टेक्स्ट में लिखा गया, ये आपके एयरपोर्ट के लिए अंतिम चेतावनी, अगर दिए गए पते पर बिटकॉइन में एक मिलियन डॉलर ट्रांसफर नहीं किए गए तो हम 48 घंटे के भीतर टर्मिनल टू को बम से उड़ा देंगे। 24 घंटे के बाद हम एक और चेतावनी जारी करेंगे। मुंबई ही नहीं, देश के कई शहरों को बम से उड़ाने की धमकी मिल चुकी है, लेकिन पुलिस प्रशासन हर बार आरोपियों के ऐसे नापाक इरादों को नाकाम कर देता है। ऐसी ही और जानकारियों के लिए देखते रहिए TV27NEWS। नमस्कार।